Hello friends, welcome back to AG classes. AG classes के इस डिक्टेशन सीरीज में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज का यह डिक्टेशन हिंदुस्तान पत्रिका से लिया गया है, जो आने वाले सभी शॉर्ट हैंड के एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह डिक्टेशन। डिक्टेशन की गति 80 से 100 शब्द प्रति मिनट की रहेगी। चलिए शुरू करते हैं डिक्टेशन। रेडी। हिंसा रोकने की हर कोशिश स्वागत योग्य और अनुकरणीय है। देश के सर्वोच्च न्यायालय ने उचित ही हरियाणा, उत्तर प्रदेश और दिल्ली को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है कि हरियाणा के नूंह में हुई हिंसा के जवाब में राष्ट्रीय राजधानी में विरोध प्रदर्शनों के दौरान कोई भड़काऊ भाषण या हिंसा न होने पाए। राज्य के अधिकारियों को संवेदनशील क्षेत्रों में पर्याप्त सुरक्षा बल तैनात करने, प्रदर्शनों की वीडियोग्राफी करने और घटना के सीसीटीवी फुटेज रखने का निर्देश दिया गया है। वाकई जहाँ कहीं भी उपद्रव हो रहे हैं, वहाँ ईमानदारी से दस्तावेजीकरण जरूरी है ताकि बाद में उपद्रवियों को सजा दिलाने में सुविधा हो। यह कहने में कोई हिचक नहीं कि हरियाणा सरकार को अपने स्तर पर ही हिंसा को नियंत्रित करना चाहिए था और सर्वोच्च न्यायालय के हस्तक्षेप की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए थी। अगर हर बार हिंसा रोकने की गुहार न्यायपालिका से करनी पड़े तो विधायिका व कार्यपालिका की सार्थकता कितनी रह जाती है। यह बात चौंकाती है कि नूंह में हिंसा के विरुद्ध सड़कों पर अनेक जगह प्रदर्शन हुए हैं, जबकि माहौल को शांत करने के लिए इनको रोकना जरूरी है। इतिहास गवाह है कि ऐसे प्रदर्शन न केवल शक्ति प्रदर्शन के लिए होते हैं, बल्कि इनमें अराजक तत्वों की भागीदारी प्रशासन की ढिलाई के साथ बढ़ती चली जाती है। किसी भी प्रकार की हिंसा का पक्ष लेने वाले प्रदर्शन को हर हाल में रोकना चाहिए। यह राष्ट्रीय राजधानी की नाक का भी सवाल है। यह इस क्षेत्र के तमाम जनप्रतिनिधियों के लिए भी सजगता का समय है। पुलिस को ऐसे तमाम नेताओं पर निगाह रखनी चाहिए जो उग्रता या हिंसा के प्रति प्रत्यक्ष या परोक्ष समर्थन दर्शा रहे हैं।
ऐसे लोगों से सावधान रहने की ज़रूरत है जो किसी के हितैषी नहीं हैं और जिनका मकसद केवल उपद्रव को उकसाना है। नूह की हिंसा और उसके राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र पर असर को हल्के में नहीं लिया जा सकता। वहाँ 31 जुलाई को भड़की सांप्रदायिक हिंसा के बाद से अब तक कई लोगों की मौत हो चुकी है। सौ से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। पर जहां हजारों लोगों के दिमाग में सांप्रदायिकता का जहर भरा हो, वहां प्रशासन को भी व्यापकता में कार्रवाई के लिए तैयार रहना चाहिए। सांप्रदायिक आधार पर किसी भी दोषी को बचाने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम आज एक अराजक तत्व को बचाएंगे तो कल ऐसे दस तत्व पैदा हो जाएंगे। हरियाणा सरकार अपने ढंग से हिंसा को रोकने के लिए सक्रिय है, पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश के बाद पुलिस अधिकारियों को भी ज़्यादा जिम्मेदारी का परिचय देना होगा। स्थिति को संभालने के लिए अर्धसैनिक बलों की चौदह इकाइयाँ नूह, तीन पलवल, दो फरीदाबाद और एक गुरुग्राम भेजी गई हैं। अगर और जवानों की ज़रूरत पड़े तो हिचकना नहीं चाहिए। आज हिंसा को भड़कने से रोकने से ज़्यादा ज़रूरी और कुछ नहीं है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने उचित ही कहा है कि सरकार हिंसा के लिए जिम्मेदार लोगों से निजी संपत्तियों के नुकसान की भरपाई करेगी। उपद्रवियों की जेब से वाजिब भरपाई करवाना न्यायपूर्ण है और यह काम जितनी जल्दी हो, हिंसा पर काबू पाने में उतनी ही जल्दी सफलता मिलेगी। निजी संपत्ति के साथ साथ सार्वजनिक संपत्ति के मामले में भी सरकार को समान नज़रिया रखना चाहिए। संविधान प्रदर्शन करने या अपनी बात रखने का हक सबको देता है, पर उपद्रव का हक किसी को नहीं है। Thank you.